हाँ जी, नमस्कार, राधे राधे, हर हर महादेव, मैं आपका आचार्य देव। आज बात करेंगे ग्रहों में चंद्रदेव की। चंद्र महाराज सभी योगों में अपना योगदान देते हैं और चंद्र ठीक हो तो योग बलशाली होते हैं, योग फल देने वाले होते हैं। अगर चंद्र ठीक ना हो तो योग फल देने में विफल हो जाते हैं। रानी के संज्ञा से विभूषित हैं, मन के कारक हैं, मस्तिष्क के कारक हैं। और कुंडली में जो सबसे महत्वपूर्ण भाव होता है जिसको बोलते हैं सुख, क्योंकि मानव तन प्राप्त किए हैं तो सुख के लिए प्राप्त किए हैं, तो सुख का कारक है चंद्रदेव। तो चंद्रमा जहाँ रानी के पद पर आसीन है, वहीं पे योगों को सृजन करने की अद्भुत शक्ति, अद्भुत क्षमता रखता है। चंद्रमा लगाव का प्रतीक है। इस संसार में जो संबंध है ना, वो संबंधों का बीज जो है वो चंद्रमा ही है। चंद्रमा मन का कारक है और मन से ही मानो तो संबंध सभी, मानो तो सारे नाते हैं, अन्यथा अकेले ही प्राणी इस जग में आते जाते हैं। कैसा घर कैसे घर वाले, जग चलती फिरती छाया है। ये अपने रास्ते जाएगा, ये अपने रास्ते आया। लेकिन जो संबंध मानने की कंडीशन होती है या इच्छा होती है वो चंद्रमा की वजह से होती है। तो आज हम बात करेंगे चंद्रदेव की स्थिति कुंडली में कैसे देखते हैं, क्या-क्या महत्व है। तो चर्चा आरंभ करें, उससे पहले कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें। जो जानकारी आपको यहाँ पे मिलेगी वो अन्यत्र सरल तरीके से नहीं मिलेगी। यहाँ पे जो कुछ भी तेरा तुझको अर्पण क्या लागे मेरा। तो चंद्रदेव, चंद्र दरअसल चरित्र को दर्शाते हैं। किसी के चरित्र को देखना हो ना तो चंद्रमा को देख लीजिए। चंद्रमा को देखते ही उसके चरित्र का मूल्यांकन आप कर लेंगे, क्योंकि चंद्रमा सीधे तौर पर हमारे मन, हमारे भावना, हमारे हृदय को बताता है। तो आप किसी का हृदय कैसे है, किसी की भावना कैसे है, किसी के विचार कैसे हैं, इसको चंद्रमा से देख सकते हैं। बारह राशियों में वृषभ राशि में चंद्रमा को उच्चता प्राप्त होती है, वो भी कृतिका नक्षत्र में। कौन से नक्षत्र में? कृतिका। सूर्य के नक्षत्र में किसी को उच्चता उच्चता नहीं मिलती, लेकिन चंद्रमा को सूर्य के नक्षत्र में जाके उच्चता मिलती है। ये खास बात ध्यान रखिएगा। आत्मा के नक्षत्र में मन को उच्चता मिलती है। अगर थोड़े से व्यापक तौर पे जाएं तो आत्मा के नक्षत्र में मन को उच्चता मिलती है। तो महीने का मतलब यह है कि आत्म तत्वों के लिए जब मन को लगा देंगे तो आप ऊंचाई प्राप्त कर जाएंगे। हमारे वीडियो पे आपको थोड़ा दाएं बाएं चलते रहिए, इससे कि आपको बहुत ज़्यादा ज्ञान मिलेगा। टू द पॉइंट तो तीन चार चीज़ें बता के फिनिश कर दूंगा, लेकिन मैं चाहता हूँ ग्रहों को आप समझें। जब आप समझेंगे तो उसको कुंडली पे लगा पाएंगे। तो वृषभ राशि में, वृष राशि में उच्च के होते हैं और कर्क राशि में बहुत सुंदर फल देते हैं। कर्क राशि में पुष्य नक्षत्र तक बहुत सुंदर फल देते हैं।
ये जब वृश्चिक में जाते हैं तो वहाँ पे नीच के हो जाते हैं, खासकर गुरु के विशाखा नक्षत्र में। शेष नक्षत्रों में भी नीचता रहती है, लेकिन कम हो जाती है, नीच नहीं रहते। उनकी रश्मियाँ थोड़ी सी कमज़ोर होती हैं, इसलिए पीड़ित रहते हैं, दुखित रहते हैं। बलशाली होने पे, मतलब चंद्रमा आपका बली है तो बलशाली होने पे आप संवेदनशील होंगे, स्वभाव आपका बहुत अच्छा होगा, मृदु होंगे, वाक्पटु होंगे। अब आमतौर पे अपने जीवन में जो भी सुख सुविधाएँ होती हैं ना, वो सब आप प्राप्त करेंगे। चंद्रमा अगर ठीक है ना तो माता का सुख बहुत मिलता है। चंद्रमा माँ का प्रतीक है और चंद्रमा कमज़ोर हो गया तो माता का स्वास्थ्य कमज़ोर हो जाता है। जिसका चंद्रमा कमज़ोर होता है उनको गृह सुख, मातृ सुख या सुख की कमी हो जाती है। चंद्रमा अगर बलहीन हो गया तो मानसिक रूप से आप कमज़ोर रहेंगे। जो घर से प्यार मिलना चाहिए वो घर से प्यार आपको नहीं मिलेगा। वैदिक ज्योतिष में चंद्रमा मन, माता, मस्तिष्क, मनोबल, द्रव्य, वस्तु, यात्रा, सुख, शांति, धन, संपत्ति, रक्त, बाईं आंख, छाती आदि का कारक होता है। 27 नक्षत्रों में देखें तो रोहिणी, हस्त और श्रवण नक्षत्र का स्वामी होता है। आकार में काफी छोटा है लेकिन गति बहुत है। जो राशि को शनि 30 माह में पूरा करता है, गुरु 13 माह में पूरा करते हैं, सूर्य 30 दिन में पूरा करते हैं, उसी को चंद्रमा सवा दो दिन में भ्रमण कर लेते हैं। इतने गतिशील हैं, इतनी द्रुत गति है चंद्रमा की। शनि पूरा 30 महीना ले लेता है, सूर्य नारायण एक माह लेते हैं और वहीं पे चंद्र महाराज सवा दो दिन में उसको क्रॉस कर देते हैं। तो गतिशील हैं, इसलिए चंद्रमा इसलिए महत्वपूर्ण है कि चंद्रमा से ही हमारी कुंडली में जो सृजन आरंभ होता है ना, चंद्रमा से ही आरंभ होता है। बच्चा पैदा हुआ तो चंद्रमा को देख के पता चलेगा किस नक्षत्र में पैदा हुआ, तो इसके नाम का अक्षर क्या आएगा, नामाक्षर क्या जोड़ा जाएगा। नामाक्षर इसलिए जोड़ा जाता है कि वो आपको एनर्जी प्राप्त हो, जो पूर्व जन्म का संचित पुण्य पाप है, पुण्यों की एनर्जी प्राप्त करने के लिए नामांकन किया जाता है, नामकरण किया जाता है आपका। यही चीज़ें बताती हैं कि आपके ऊपर कौन सी महादशा होगी, कौन सी योगिनी दशा होगी, कौन सी अष्टोत्तरी या विश्वोत्तरी दशा आपके ऊपर रन करेगी, मतलब किसका किसका शासन चलेगा, आपके ऊपर शासन करने में प्रायोरिटी किसको मिलेगी, यह चंद्रदेव ही बताते हैं। इसलिए चंद्रमा आपके जीवन का आधार है। जब भी आप देखते हैं कि कुंडली में बहुत से योग निष्फल हो जाते हैं तो उसके पीछे चंद्रमा होता है। वृश्चिक राशि वालों के लिए कुंडली में बहुत से योग बनते हैं लेकिन निष्फल हो जाते हैं। क्यों? चंद्रमा कमजोर हो जाता है।
वृषभ राशि वालों के जीवन में बहुत से योग कमजोर भी रहेंगे तो बन जाएंगे, क्योंकि चंद्रमा मजबूत है, योगों को कनेक्ट कर देगा। आप नॉर्मल तौर पे देखें, जो पार्टी लोगों से मेल जोल रखती है दूसरे के पार्टी फटाक से तोड़ लेती है, ठीक उसी तरह चंद्रमा यहाँ मेल जोल का प्रतीक है, सबसे संबंध बनाता है। चंद्रमा किसी को शत्रु नहीं मानता। ध्यान देने वाली बात यह है, सभी ग्रह एक दूसरे को शत्रु मानते हैं, लेकिन चंद्रमा अकेला ग्रह किसी को भी शत्रु मानता ही नहीं। बोलता है ठीक है आप आगे बढ़ो जी, हमें क्या प्रॉब्लम है, आप आगे बढ़ो। तो चंद्रमा किसी को शत्रु नहीं मानता। यह अत्यंत सौम्य शीतल ग्रह है, प्रकृति को नियंत्रित करता है। आप चंद्रमा को कहते हैं ना कि औषधियों का पति है, सारी औषधियां इसके रश्मियों से आगे बढ़ती हैं। स्त्री ग्रह है, पृथ्वी के सबसे निकटतम ग्रह है, प्रबल चुंबकीय शक्ति है इसके अंदर, इसलिए जब आपके चेहरे पे आएगा, आपके लगन पे आएगा तो आपका आकर्षण बढ़ जाएगा। आपके अंदर एक चुंबक होगा जो लोगों को खींच के रखेगा। अब इसके चुंबकीय शक्ति आप ऐसे ही देख सकते हैं कि समुद्र के जल को खींच लेता है। सप्तमी अमावस्या पूर्णिमा पे आप देखें जो ज्वार भाटे आते हैं वो इसी की वजह से आते हैं। जब यह समुद्र के जल को खींच सकता है तो हमारे आपको मन को क्यों नहीं खींच सकता। 80% हमारे शरीर में पानी है और पानी को ही मत देना चंद्रमा का काम है। और हमारा मस्तिष्क भी उसमें 80% पानी को यूज़ करता है। सर्वाधिक यूज़ कौन करता है? मस्तिष्क यूज़ करता है। इसलिए चंद्रमा मन और मस्तिष्क दोनों पर प्रभाव डालेगा। जब आप कुंडली विवेचन करेंगे तो ये सारी चीज़ें आपकी बहुत काम की होंगी। अभी हो सकता है आपको लगे कि कुछ चीज़ें इधर उधर की बताई जा रही हैं, लेकिन जब आप कुंडली विवेचन में जाएंगे तो ये सारी चीज़ें अत्यंत आपके लिए आवश्यक होंगी। चंद्रमा को वैदिक ज्योतिष में रानी की पदवी प्राप्त है। रानी का मतलब है जो आपका बैकबोन है। रानी का मतलब है घर की पूरी सामग्री। अतः भूमि, भवन, वाहन के स्वाभाविक कारक होते हैं चंद्रमा। आपको पैतृक संपदा मिलेगी कि नहीं, घर मिलेगा कि नहीं, घर का सुख मिलेगा नहीं, ये चंद्रदेव यहाँ के कारक हैं। स्वामी कोई और हो सकता है आपकी कुंडली में, लेकिन चंद्रमा यहाँ के कारक हैं। चंद्रदेव पक्ष के अनुसार बली होते हैं। शुक्ल पक्ष में है तो अत्यंत श्रेष्ठ फल देने वाले होते हैं। कृष्ण पक्ष में है तो इनका बल धीरे धीरे कम होने लगता है। तो ऐसे में मन पीड़ित होना, द्रव्य वस्तुओं की प्राप्ति कम होना, मन में क्लेश रहना, माता से संबंध ठीक ना रहना, मानसिक स्थिति ठीक ना रहना, मनोबल या कॉन्फिडेंस लेवल कमजोर होना, सुख, संपत्ति, धन की प्राप्ति में और बाईं आंख में पीड़ा होना, छाती में पीड़ा होना, ये सारी चीज़ें आपकी कुंडली में देखने को मिलेगी। चंद्रमा इसी का कारक नहीं होता। जो चंद्रमा के सूक्ष्म तत्वों में जाएंगे तो चंद्रमा हार्ट का कारक होता है, हृदय का। और आजकल हार्ट से रिलेटेड रोग लोगों को बहुत हो रहे हैं, हार्ट अटैक बहुत आ रहे हैं। तो चंद्रमा अगर ठीक है तो हार्ट की बीमारी नहीं आएगी, चंद्रमा ठीक नहीं है तो हार्ट संबंधी बीमारी आएगी। चंद्रमा आपके मस्तिष्क का कारक है, चंद्रमा आपके हृदय का कारक है, चंद्रमा आपके जननेंद्रिय से लेके प्रजनन शक्ति तक का कारक है, ठीक है ना। प्रजनन शक्ति तक के कारकत्व को लेके चलता है। इसलिए जिनका चंद्रमा वीक हो जाता है उनकी प्रजनन शक्ति में कमजोरी आ जाती है। सबसे बड़ी बात क्या है, चंद्रमा लगाव का प्रतीक है। मेन पॉइंट पकड़ेंगे तो संबंधों को निभाने के लिए चंद्रमा सबसे महत्वपूर्ण ग्रह है। ये जहां बैठेगा उस पार्ट से विशेष प्रेम देगा, एक चीज। तीसरी चीज, कोई भी ग्रह जब मजबूत होता है या कोई ग्रह कमजोर होता है ना, तो सिर्फ मजबूत और कमजोर नहीं होता, आप तीन पार्टों को मजबूत करता है, तीन पार्टों को कमजोर कर देता है। ये बातें आपको किताब में नहीं मिलेंगे, हमने तो नहीं पढ़ी है, आपने कहीं पढ़ी है तो बताइएगा। इसलिए चैनल को अभी भी सब्सक्राइब कर लीजिए, इसलिए सब्सक्राइब कर लीजिए। बड़ी नवीनतम गूढ़तम बातें मैं आपको सरलतम शब्दों में बता रहा हूँ, तो आपका ये नैतिक दायित्व बनता है कि हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करें। सिर्फ सब्सक्राइब करें नहीं, लोगों के पास भेजें, उनको भी प्रोत्साहित करें कि वो हमारे साथ जुड़ें। यहाँ पे ज्योतिष का ए से लेके जेड तक की सारी बातें होंगी और जितना सूक्ष्मतम तत्व से या सरलतम तरीके से आप समझ सकते हैं उतना सरलतम तरीके से यहाँ पे ज्योतिष आपको समझाया जाएगा। यह चैनल आप लोगों के सीखने के लिए खोला गया है, तो कृपया अधिक से अधिक मात्रा में जुड़ें। मैं चाहूँ तो डायरेक्ट कुंडली वाचना शुरू कर दूँ, लेकिन कुछ चीज़ों को आप समझ लें तो आपके लिए बेहतर होगा, हमारे लिए नहीं, आपके लिए। मैं ये सारी चीज़ें आपके लिए कर रहा हूँ। तो चंद्रमा आपके चतुर्थ भाव पे डायरेक्ट प्रभाव रखेंगे। उसके अलावा चंद्रदेव आपके सेकंड हाउस पे प्रभाव रखेंगे, मतलब वृषभ राशि में प्रभाव रखेंगे। चंद्र महाराज आपके कन्या राशि में प्रभाव रखेंगे और चंद्र महाराज आपके मकर राशि में प्रभाव रखेंगे। अगर आप काल पुरुष की कुंडली अपने सामने रख लें तो काल पुरुष की कुंडली में सेकंड भाव में चंद्रमा का प्रभाव, मतलब धन पे डायरेक्ट चंद्रमा का प्रभाव, धन कितना मिलेगा, कहाँ से मिलेगा, कैसे मिलेगा, कब मिलेगा, किस प्रकार से मिलेगा, यह चंद्रमा ही बताएंगे। भूमि भवन वाहन का सुख कितना मिलेगा, पैतृक संपदा मिलेगी कि नहीं मिलेगी, माता की सेहत कैसी रहेगी, माता का प्यार, माता का स्नेह मिलेगा कि नहीं मिलेगा, यह चंद्रमा बताएगा। लाइफ में आप संघर्ष कितना कर सकते हैं, संघर्ष करने की क्षमता है कि नहीं, रोग प्रतिरोधक क्षमता आपके अंदर कितना ज़्यादा है, इम्यूनिटी पावर कितना ज़्यादा है, शत्रुओं से संघर्ष करेंगे आप पराजय स्वीकार कर लेंगे, यह आपका चंद्रमा ही बताएगा। काया से कुछ नहीं होता। शिवाजी छोटे आकार के थे, बड़े बड़े उनके सामने जो है पानी मांगते थे, राणा प्रताप का आकार अच्छा था, लेकिन मन उनका, जिसका मन मजबूत होगा ना, अभिमन्यु छोटा सा था, मन मजबूत था, चक्रव्यूह में घुस गया, षड्यंत्र करके लोगों को मारना पड़ा। तो अगर आपका चंद्रमा मजबूत है तो लड़ने की अद्भुत क्षमता आपके अंदर होगी। अगर चंद्रमा कमजोर हो गया तो शस्त्र डाल देंगे। चंद्रमा आपके कर्म भाव में, मतलब मकर राशि में चंद्रमा का महत्वपूर्ण रोल है। रोहिणी का रोल, श्रवण नक्षत्र का रोल और हस्त नक्षत्र का रोल, तीन रोल को आपको याद करना पड़ेगा। देखिए, इसीलिए बोलता हूँ ना, ज्योतिष है तो बहुत सरल, लेकिन थोड़े से ना इसको खोल के रखने होंगे और थोड़े से अपने जो इष्ट है ना उनकी आराधना करिए, क्योंकि बिना इष्ट की कृपा से मिलता नहीं दोस्त। अगर किताबें ही पढ़ लेने से आप अच्छे एस्ट्रोलॉजर बन सकते थे तो लाइब्रेरी से बड़ा एस्ट्रोलॉजर दुनिया में कोई होता ही नहीं, क्योंकि लाइब्रेरी के पास सभी किताबें हैं, लाइब्रेरी से बड़ा कोई विद्वान नहीं होता। इसलिए इष्ट की कृपा अत्यंत आवश्यक है। तो आपके चंद्रदेव अगर अच्छे हुए तो आपके धन संपदा, वे ऑफ टॉकिंग, वाणी में अच्छे रखेंगे, आंख अच्छी रखेंगे, आपका मन अच्छा रखेंगे, हृदय अच्छा रखेंगे, हार्ट अटैक नहीं आएगा, रोगों, लोगों से लड़ने की, रोगों से लड़ने की क्षमता रहेगी और आपके अंदर हस्त स्थापना अगम्या शक्ति, मतलब आपके हाथ में वो कला होगी, जिस भी काम को करोगे फटाफट हो जाएगा, जिस भी काम में हाथ लगाओगे उसको कर ही डालोगे और आवश्यकता पड़ी तो अस्त्र उठाने के तो अस्त्र उठा लोगे, तो फिर शत्रु आपके सामने नतमस्तक ही हो जाएगा। ये चंद्रमा का एक व्यापक स्वरूप। चंद्रमा कारक है लगाव का, इसलिए चंद्रमा जब आपके लगन में बैठेगा तो व्यक्ति स्वतः को बहुत महत्व देता है, स्वतः से प्रेम होता है और स्वतः से प्रेम होना भी चाहिए। इस दुनिया में अगर कोई आया है और स्वतः से प्रेम नहीं करता तो झूठ बोलता है और किसी से प्रेम कर ही नहीं सकता। जो आदमी खुद का नहीं होगा दूसरे का क्या होगा जी। और आपका इस जीवन में विवाह जो हुआ है वो खुद से ही तो हुआ है, नवम का विवाह लगन से हुआ है, तो अगर आप अपने को ध्यान नहीं दे पाओगे तो ध्यान किसका दोगे। इसलिए लगन में बैठेगा तो चंद्रमा खुद को वरीयता देगा, सेकंड हाउस में बैठेगा तो ऐसे लोग धन को वरीयता देते हैं, थर्ड हाउस में बैठता है तो ऐसे लोग भाई बंधु बांधवों को वरीयता देते हैं। कुछ लोगों को जीवन में देखिए उनके लिए भाई ही सर्वाधिक होते हैं, संतान से भी ज़्यादा भाई बंधु बांधवों को वो सपोर्ट करते हैं। क्यों करते हैं भाई? क्योंकि उनका मन भाइयों में लगता है। कुछ लोग ऐसे मिलेंगे कि घर वाले बीमार हैं लेकिन पैसा नहीं निकालेंगे। वो चंद्रमा जब वीक हो जाता है सेकंड हाउस में बैठ के, तब स्थितियां इस तरह की बनती हैं। थर्ड हाउस में बैठता है तो माँ ही जगदम्बा है, माँ ही को प्रधानता देते हैं। माँ ने बोल दिया फाइनल, शिवाजी जैसे माँ ने कह दिया कोई टीका टिप्पणी नहीं, बस वही करना है। पंचम भाव में बैठते हैं तो प्रेम बहुत होता है, संतान से इतना प्रेम होता है, संतान के बिछोह में आ, ऐसे लोग अपने आप को संभाल नहीं पाते, संतान के बिछोह में ऐसे आपको संभाल नहीं पाते। दशरथ जी, राम का बिछोह नहीं देख पाए। तो इतना प्रेम करते हैं संतान से, बहुत अत्यधिक मात्रा में प्रेम करते हैं, प्रेमी होते हैं। पंचम भाव प्रेम का होता है, चंद्रमा बैठेगा प्रेम कराएगा। षष्ठम भाव में चंद्रमा, षष्ठम भाव में चंद्रमा बैठेगा, शत्रुओं से प्रेम करेगा, रोगों से प्रेम करेगा। शत्रु किसी को मानते ही नहीं, माने हैं, कल को उसने माफी मांग ली, कोई बात नहीं भाई, आ तेरी हेल्प करते हैं। सप्तम भाव में बैठता है तो जीवन साथी से बहुत प्रेम करता है, वही सर्वा फिर सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण जीवन साथी हो जाता है। विवाह के पश्चात ऐसा बच्चा अगर घर वालों को डिस्कनेक्ट करके अगर जीवन साथी को प्राथमिकता देता है तो उसमें उसकी कोई गलती नहीं है, क्योंकि उसका चंद्रमा बैठा है, उसके बर्थ चार्ट में लिखा हुआ है कि विवाह के पश्चात तुम्हें माता च पिता तुम्हें यही होगी। अब आप उसको दोष दे सकते हैं। अष्टम भाव में चंद्रदेव बैठे हैं तो ऐसे आदमी को मृत्यु का बड़ा शौक होता है, लगता है यार एक बार ट्राई करके देखते हैं। मौत से अटखेलिया करना इनको मजा आता है। और अगर चंद्रमा वीक का हो तो ऐसे लोगों के अंदर आत्महत्या के विचार आते हैं और लोग ट्राई भी कर लेते हैं। शनि अच्छा हुआ, लग्नेश अच्छा हुआ तो आत्महत्या में सफलता नहीं मिलती, बस जाते हैं। नवम भाव में चंद्रमा बैठा है, धर्म का कार्य करना, धार्मिक कार्य करना बहुत अच्छा लगता है। धर्म से प्रेम होता है, मूल तत्वों से प्रेम होता है, राष्ट्र से प्रेम होता है। दसम भाव में चंद्रमा बैठेगा, पिता से प्रेम देगा। पिताजी ने जो कह दिया फाइनल है, परशुराम जैसे सर काट लो, काट दिए माता का। तो चंद्रमा दसम में बैठेगा तो पिता से सिर्फ चंद्रमा के नहीं होगा, दशमेश की भी उपस्थिति बहुत महत्वपूर्ण है। मैं चंद्र की बात कर रहा हूँ इसलिए बता रहा हूँ आपको। तो कर्म से प्यार होगा, पिता से प्यार होगा, सरकार से प्रेम मिलेगा आपको। लाभ भाव में बैठे हैं, बड़े भाइयों से प्यार मिलेगा और जहाँ पैसा मिलेगा उसको देखेंगे। कुछ लोग जीवन में धन को बहुत महत्व देते हैं, हमारा नुकसान नहीं होना चाहिए, संबंध टूटते हैं टूट जाएं। जिनके एकादश भाव में चंद्रदेव बैठेंगे उनके साथ ये घटनाएं घटती हैं। द्वादश में चंद्रमा बैठता है, ऐसे लोग मुक्त हस्त से खर्च करते हैं। चार लोग बैठे हैं, पार्टी खत्म हुई, जो पर्स निकलेगा तो पर्स उन्हीं का निकलेगा, क्योंकि वो खर्च करने के लिए बने हैं। तो ये चंद्रमा की मोटी मोटी बातें हैं, बहुत महीन बातें नहीं हैं। बहुत महीन में जाएंगे तो और वीडियो कम से कम 20 मिनट लंबा हो जाएगा। तो आशा करता हूँ ये जानकारी आपको अच्छी लगेगी। चंद्रमा इसके साथ साथ जल तत्वों का कारक है, जल तत्व का कारक है। तो जितने भी जल से रिलेशन है, सफ़ेद चीज़ों का कारक है, तो सफ़ेद चीज़ें हैं, ये आपके कुंडली में उस समय काम आएंगी जब आप कुंडली विचार करना शुरू करोगे और लोगों को बताओगे कि रोज़गार आपको क्या-क्या करना है। तो चंद्रमा जहाँ पे ज़्यादा अपना प्रभाव रखेगा उससे रिलेटेड आप लोगों को बता पाओगे, भैया ये ये व्यापार करिए, इसमें लाभ होगा। चंद्रमा के नक्षत्र बताएंगे कि कौन-कौन सा व्यापार करना है। तो आज एक मोटा-मोटा खाका, महीन खाका फिर आपको दिया जाएगा। निश्चित रूप से आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा। आपको मंगलमय शुभकामना। जय माता की, जय जगदम्ब।